हेलो गाईज आप सभी कसाओगत है आपके अपने यूट्यूब चैनल देशी तरका फूट पे तो आज की इस वीडियो में हम आपको बिना सखाएंगे करेले जो की बहुती सिंपल सा मेदे से बना है स्नैक है जो के खाने में बहुत क्रिस्पी लगता है तो इसके लिए सबसे बहले हमने आपे लिया है मैदा एक कटोरी मैदा लिया है अब इसमें हम डालेंगे मसाले जो इसमें लगेंगे इसके लिए सबसे पहले हैं आपे लिया है थोड़ा सा थोड़ा सा इसमें डालेंगे अजवाइन फिर थोड़ी सी टाटरी खट्टे बन के लिए फिर इसमें डाला है हमने एक चमच नमक और फिर इसको मिक्स करेंगे पूरे को अच्छे से अंदर हमने डाला है गरम तेल आपको ठंडा तेल लिए डालना है इसमें गरम तेल डालना है गरम तेल डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे ध्यान से तेल गरम होता है तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसका डो बनाएंगे डो आपको पानी से बनाना आपको दूद से बनाना है और चाहो तो दूद पानी दोनों मिक्स करके इसका डो बना सकते हो इसका डो बना जाए तो हम चोटी से लोई लेके पतला रोटी की शेप में इसको बेल लेंगे इसके बाद इसको गोल गोल शेप में कट कलेंगे कट करने के बाद चाकू की हल्प से या किसी चमच की हल्प से इसमें बीच पीच में छोटे-छोटे-छोटे कट लगाएंगे उसके बाद हम इसको रोल करेंगे गोल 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 और इसके जो आइट साइट के जो एंड है उसको अच्छे से प्रेस करके टाइट प्रेस कर देंगे और यो डिजाइन बना लेंगे करेंगे तो हम और इसको डीप फ्राइ करेंगे तो हमने और यहां पर गरम कर लिया इसके वाद एकक करकें सभी को इसमें डाल देंगे कर देंगे काकु मेरे मुंपे माइप कर देना कॉम में मतादम तुम्नल डे अद्र है मैं अदर करेछ न डेखनल कर दो बीच बीच में चेक करते जाएंगे और दिखते जाएंगे यह अच्छे से बने हैं या नहीं जब उन पर गॉल्डन ब्राउन कलर आ जा जाता हम उसको निकाल लेंगे उसके बाद हम इसका मसाला बनाएंगे तो मसाली के लिए आप हमने लिए पीसी हुई चीनी चीनी के अंदर डाला है एक चमच धन्या पाउडर फिर इसमें थोड़ी सी हल्दी थोड़ा सा रैड चिली पाउडर और फिर थोड़ी सी टाटरी खटाई के लिए अगर आपको खटा नहीं पसंदा आप इसको स्किप कर सकते हो उसके बाद इसमें डालना है नमक और फिर यह मसाला बनगे इस मसाले को अच्छे से पूरा पीस लेंगे उसके बाद हमने जो करेले बनाये थे उसके अंदर अच्छे से सारा मसाला मिक्स कर देंगे पूरा तक यह पूरा अच्छे से मसाले में कोट हो जाए तो यहाँ पे हमारे snacks बनके तयार है अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज अपने friends and family के साथ शायर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना